Hello everyone, welcome to your YouTube channel science foundation. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा BSc part first year zoology first paper के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 2022 की एग्जाम के लिए। तो आप इस सभी पैसेंस बनाकर वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है जो आपकी एग्जाम है वो काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ गई और ऐसे में आपके पास जो नई चीज़ है उसको पढ़ने के लिए बिल्कुल भी समय जो बिल्कुल कम बचा है। ऐसे में आप सिर्फ और सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों पर ज़्यादा ध्यान देवे। तो अपने चैनल पर जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की जो सीरीज तैयार करवाई जा रही है इन सभी को अच्छी तरह से रट लो, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 2022 के लिए एंड इनमें से आपका जो पिचासी परसेंट सिलेबस है वो लगभग इन्हीं क्वेश्चनों में से कवर होगा। यदि आप इनको अच्छी तरह से क्लियर कर लेते हो तो आपके पिचासी परसेंट की गारंटी science foundation चैनल देता है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता क्या होती है? आप सभी को पता होगा जो माइक्रोस्कोप है उसकी विभेदन क्षमता क्या होती है, इससे क्या तात्पर्य है, तो इसके बारे में डेफिनेशन एग्जाम में ज़्यादातर पूछी जाती है। तो मैं आपको बता दूं जो माइक्रोस्कोप है उसके द्वारा वस्तु के विस्तृत स्ट्रक्चर को स्पष्ट कर सकने वाली सामर्थ्य को क्या बोलता है, विभेदन क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोशिका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? अब आपको यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ये शॉर्ट क्वेश्चन है, इसकी वजह से आपको यहाँ पर सिर्फ इतना पूछा है कि कोशिका सिद्धांत है वो किसने प्रतिपादित किया। तो मैं आपको बता दूं मैथियास जेकब स्लाइडन व थियोडोर स्वान नाम के जो वैज्ञानिक है उन्होंने ही कोशिका सिद्धांत प्रतिपादित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रकाभ को परिभाषित कीजिए। इसका आंसर देखिए, गुणसूत्र के डीएनए की जो मोलिकुलर स्ट्रक्चर है उसी को ही क्या कहा जाता है, केंद्राभ कहा जाता है। तो ये जो डेफिनेशन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड काफ़ी ज़्यादा बार एग्जाम में रिपीट भी हो चुकी है, उसकी वजह से आपको यहाँ पर मैं इन क्वेश्चनों का आंसर बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दोहरे झिल्ली युक्त कोशिकांगों के नाम बताइए। मैं आपको बता दूं जो कोशिका होती है उसमें दो प्रकार के कोशिकांग पाए जाते हैं, फर्स्ट एक झिल्ली युक्त एंड सेकंड है दो झिल्ली युक्त। तो आपको यहाँ पर पूछा है दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांगों के नाम बताइए। तो इसमें फर्स्ट देखिए लाइसोसोम एंड सेकंड है माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुणसूत्रों में पाए जाने वाले हिस्टोन प्रोटीन के नाम बताइए। जो गुणसूत्र होता है उनमें जो हिस्टोन प्रोटीन पाई जाती है इनका नाम भी आपको अच्छी तरह से रटना है, क्योंकि कभी तो एग्जाम में दो हिस्टोन प्रोटीन के नाम पूछता है, कभी चार या पांच भी पूछ सकते हैं, तो आपको इनका नाम याद रखना है। इसमें आंसर देखिए इसका आर्जिनिन एवं लाइसिन, ये जो हिस्टोन प्रोटीन है ये गुणसूत्रों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डीएनए लाइगेज एंजाइम का एक फंक्शन बताइए। तो मैं आपको बता दूं जो डीएनए लाइगेज एंजाइम है ये क्या करता है, जो डीएनए के जो ओकाजाकी खंड है इनको आपस में संलग्न करने का कार्य करता है, अर्थात इनको आपस में जोड़ने का कार्य करता है। तो ये जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आपको अच्छी तरह से क्लियर कर लेना है, क्योंकि मैं फिर से कह रहा हूँ ये 2022 के लिए एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतःप्रद्रव्य जालिका के दो कार्य लिखिए।
जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है कोशिका का, यह भी एक प्रकार का कोशिकांग है। तो इसकी क्या कार्य है, यह कोशिका में किस प्रकार का कार्य करता है, अर्थात आप कह सकते हो कि जो सेल्स है उसके अंदर इसका क्या रोल है। तो मैं आपको बता दूं जो कोशिका का यांत्रिक आधार है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम अर्थात अंतर्द्रव्य जालिका ही प्रदान करती है। और जो पदार्थों का विनिमय, विनिमय का मतलब मैं आपको बता दूं जो आदान प्रदान होता है, अर्थात कोई भी पदार्थ जो कोशिका के लिए लाभकारी है उसका कोशिका के अंदर प्रवेश करना और बाहरी पदार्थों का निष्कासन करना, तो जो पदार्थों का विनिमय होता है वो भी इसी के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एम आर एन ए का कार्य लिखिए। तो सबसे पहला तो क्वेश्चन आपका यह होता है कि जो आर एन ए हो वो कितने प्रकार के होते हैं। तो मैं आपको बता दूं ये तीन प्रकार के होते हैं, एम आर एन ए अर्थात messenger R N A, R R N A and एक होता है T R N A transfer R N A. तो ये तीन प्रकार का आर एन ए होता है। इनके तीनों प्रकारों के जो कार्य है वो आपको अच्छी तरह से क्लियर कर लेना है। तो यहाँ पर आपसे पूछा है एम आर एन ए का कार्य लिखिए। तो यहाँ पर देखिए, यह डी एन ए द्वारा प्रतिलेखित सांकेतिक सूचनाओं को राइबोसोम तक ले जाने का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ओकाजाकी खंड क्या है। तो मैं आपको बता दूं डीएनए पुनरावर्ती में डीएनए का जो लैंगिक स्ट्रैंड है उसमें तीन से फाइव और फाइव से थ्री दिशा में छोटे-छोटे खंडों के रूप में यह संश्लेषित होता है और इन खंडों में एक हज़ार से दो हज़ार न्यूक्लियोटाइड होते हैं जिन्हें ओकाजाकी खंड या ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कहा जाता है। तो ये जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं फिर से बता देता हूँ, दो हज़ार बाईस के एग्जाम में सौ परसेंट ये जो क्वेश्चन है ये पुटअप हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, युग्म विकल्प की परिभाषा लिखिए। तो इसमें आंसर देखिए, एक लक्षण के दो विकल्पों को प्रदर्शित करने वाले तथा समजात गुणसूत्रों के संगत बिंदु पतों पर स्थित जीन के युग्म को युग्म विकल्पी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वेक्टर्स क्या होते हैं। वेक्टर्स क्या होते हैं? तो इसमें देखिए, वेक्टर्स डीएनए अणु होते हैं जो कि कोशिकाओं में डीएनए को स्थानांतरित करने का कार्य करते हैं, जैसे प्लाज्मिड वेक्टर, कोस्मिड वेक्टर, ये सभी इसी के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लैम्ब्रुस गुणसूत्र क्या होते हैं। आपने काफ़ी ज़्यादा बार नाम सुना होगा लैम्ब्रुस गुणसूत्र का। तो मैं आपको बता दूं ये क्या होते हैं। लैम्ब्रुस गुणसूत्र विशेष प्रकार के एक महागुणसूत्र होते हैं। ये उन वर्टिब्रेट्स के अंड कोशिकाओं ओसाइट के केंद्रक में पाए जाते हैं जिनमें पीतक जो योक बड़ी मात्रा में उनमें पाया जाता है। उदाहरण के लिए आप यहाँ पर फिशेज ले सकते हो, मछली इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हेट्रोसिस को परिभाषित कीजिए। तो इसका आंसर देखिए, संकर पादपों की जनकों की तुलना में अधिक उत्पादकता एवं अधिक उत्तमता, बीमारियों के प्रति अतिरिक्त प्रतिरोधकता को प्रदर्शित करना संकर होज कहा जाता है। और इसी का ही दूसरा नाम क्या है, हेट्रोसिस, अर्थात संकर होज के नाम से भी यह डेफिनेशन पूछी जा सकती है या फिर हेट्रोसिस के नाम से भी यह परिभाषा पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर्टीन है, दो समापन कोडों के नाम लिखिए। यूएजी और यूडब्ल्यू दोनों को अच्छी तरह से कंठस्थ कर लेना है। ये क्या है, एक समापन कोड है जो कि श्रृंखला के श्रृंखला होती है उसको समापन करने का कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्रांसपोजिन क्या होते हैं? तो मैं आपको बता दूं, स्थानांतरण स्थान परिवर्तन करने वाले ऐसे जीनों को जंपिंग जीन या फिर इन्हें ट्रांसपोजोन कहा जाता है। तो जो इनका उपनाम होता है इनको भी आपको अच्छी तरह से क्लियर कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर इसको जंपिंग जीन के नाम से भी पूछा जाता है। भारत में पादप प्रजनन के क्षेत्र में डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन का क्या योगदान है? काफ़ी ज़्यादा इजी क्वेश्चन है एंड सभी स्टूडेंटों को लगभग क्लियर है कि जो हरि भारतीय हरित क्रांति के जनक है वो कौन है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, और इनका क्या योगदान रहा। अब आपको पता है हरित क्रांति से संबंधित है तो इनका जो योगदान है वो भी इसी के क्षेत्र में रहा होगा। तो आंसर देखिए, हरित क्रांति के यह जनक है, गेहूं की बोनी किस्मों का विकास तथा उच्च उत्पादकता वाली धान की किस्में विकसित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन क्या है? तो मैं आपको बता दूं, न्यूक्लिक अम्ल का एक ऐसा सतत अनुक्रम जो कि एक विशिष्ट पॉलीपेप्टाइड कार्यात्मक आरएनए को इंगित करता है उसे हम क्या बोलते हैं? जीन कहा जाता है। और अगला जो क्वेश्चन है एंड आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान जिसे आप इंग्लिश में बोलते हो शॉर्ट फॉर्म IARI, कहाँ स्थित है? तो ये नई दिल्ली में, यह अनुसंधान भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में स्थित है। तो इसके बारे में पूछा जाता है।
तो ये जो क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड मैं आपको एक मोस्ट बात और बता दूं, अपने चैनल science foundation की एक पर्सनल वेबसाइट है जो तैयार की जा रही है, उस पर क्या है आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का आंसर एंड आपका जो एग्जाम पैटर्न है, पेपर किस प्रकार का आता है, पेपर में कितने क्वेश्चन होते हैं, उन सभी बातों की जो जानकारी है वो आपको वेबसाइट के माध्यम से मिल जाएगी। उसको अभी तैयार करने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन जब भी वेबसाइट अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगी तो मैं आपको उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे दूंगा एंड उसकी जो लिंक है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रदान कर दूंगा, वहां जाकर आप उसको ज्वाइनिंग कर लेना। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।